नमस्कार भाई है तो भाई है न्यू होलेंड है 3600-2 और किस तरह की मिट्टी में चल रहा है आप सामने देख सकते हैं अगर इस मिट्टी का सूखने का इंतजार किया जाए तो बहुत समय लग जाएगा तो गैंगों के लिए खेट तयार करने हैं बागी अंकल जी से थोड़ नमस्कार जै कैसे मान के चलो जमीन ऐसी छोड़ती जाए तो लगबग कितने दिन लगए एक सूखने में तो यह चेड़ा खानी करनी पड़ती है इसके साथ में हवा लगजेगे जमीन को इसलिए उसका मैंड़ पठा रखा तो आपके पास में अलगबग कितनी जमीन है कित तो अजय से आपने ट्रक खरीदा है इस तरह में तो ट्रक्टर कैसा कोई परेशानी तो नहीं तो क्या परेशानी आई आपको इसके साथ में इसमें परेशानी परेशा नहीं इस मैं जिक्कत है तो गारंटी-वारंटी-वारंटी में परणाइ शोन जैसे आपने उंसे कहा धरو तो गारंटी में नहीं बदलेगा उनकी तरफ से अपना ख़र्चा सब कुछ अब नगर में रेटर लेया है अब हो लेटर था हम लोगों बताते हैं इसे मत रहो इसे तो बढ़िया परीत है दो साल की वारंटी मिला था आपको या पांच में इसकी चलती नहीं की जादे- इसके माले थे थोड़ा थे जादा नहीं है कोई दूसरा कौंसा टेटर आपके पास हैं दूसरा टेक्टर कौनसा है कॉन साब से इसकी किमत कुन साथ चाहिए चाहीं चाहिए चाहीं बोसले कटियों नहीं है यह जेना है कि देले का इट रहा है तो यह नियू होलेंड कंपनी से परेसान है और डीलर्शिप सारा फंडा होता है डीलर्शिप का मान के चलो टेक्टरम को इसी कायत भी आगी तो किसान की सुननी चाहिए तो भाईयो और आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना धरन्यवाद पचास एच्पी के साथ में आता है 36 से टेस्ट टेक्टर है तो भाईयो हड़ साल इसी तरीके से छेड़ खानी करनी पड़ती है मिट्टी के साथ में भाईयो आल राउंटर मोडल है और किसान संतुष्ट नहीं है टेक्टर से बिल्कुल भी तो भाईयो सरदार जी मजबूरी में चला रहे है टेक्टर तो भाईयो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना धन्यवाद